Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Vidya Mandir. और आज क्लास हम स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है match list first with list second. ठीक है, क्या कह रहा है कि हमें लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड दी हुई है, हमें दोनों के राइट पेयर्स बनाने हैं। ठीक है, तो फर्स्ट लिस्ट में क्या है? फर्स्ट लिस्ट में है ज्योग्राफर्स और सेकंड में क्या है? School of geography. तो हमें राइट पेयर्स बना के बताना है कि कौन सा ज्योग्राफर कौन से स्कूल्स ऑफ geography से है। ओके, तो हमारे लिस्ट फर्स्ट में क्या है? जो फर्स्ट ज्योग्राफर है एल्बर्ट एल्बर्ट डामनजेन, सेकंड है बी है फ्रेडरिक रेटजेल, सी है हल्फार्ड जे मैकिंडर एंड डी है ईशाई बावन। ठीक है, तो हमें क्या बत, आ, हमारी लिस्ट सेकंड में क्या है? स्कूल ऑफ geography, यानी कि कौन सा ज्योग्राफर है किस स्कूल ऑफ geography से बिलोंग करता है। तो फर्स्ट क्या है? फर्स्ट है German school of geography, second है French school of geography, third है ब्रिटिश स्कूल ऑफ geography और फोर्थ है अमेरिकन स्कूल्स ऑफ geography. तो हमें राइट पेयर्स बनाने हैं, तो आप देखो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो ये है कि जो हमारे अल्बर्ट है, अल्बर्ट डेमेंजिन, वो कौन से स्कूल से है? तो ये फ्रेंच स्कूल ऑफ geography से है। ओके, then है फ्रेडरिक रेटजेल, तो ये किससे बिलोंग करते हैं? तो ये करते हैं German school of geography. C है अल्फोर्ड जे मैकिंडर, तो ये किससे बिलोंग करते हैं? तो ये British school of geography. And then हमारा फोर्थ है ईशाहे बाउमान, तो ये किससे करते हैं बिलोंग? तो ये अमेरिकन स्कूल ऑफ geography से बिलोंग करते हैं। ये इसका राइट पेयर्स है, सभी नोट कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, ए का सेकंड, बी का फर्स्ट, सी का थर्ड, डी का फोर्थ, यानी कि जो अल्बर्ट है वो किससे बिलोंग करते हैं? तो वो फ्रेंच स्कूल ऑफ geography. और जो हमारे फ्रेडरिक रेटजेल है तो ये जर्मन स्कूल ऑफ geography, और जो हमारे अल्फ्रेड मैकिंडर है तो ये ब्रिटिश स्कूल ऑफ geography, और ईशाई बाउमान तो ये अमेरिकन स्कूल ऑफ geography से बिलोंग करते हैं। नोट कर लेना सभी। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन क्या है? कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग दिल्ली और कोलकाता को वाराणसी से जोड़ता है? क्या कह रहा है कि वो कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग है जो कि दिल्ली और कोलकाता को, ठीक है, दिल्ली और कोलकाता को वाराणसी से जोड़ता है। Which national highway connects Delhi and Kolkata via Varanasi. ठीक है, तो कौन सा है वो? तो ये एन एच टू है। ठीक है, N H two, N H two जो है वो दिल्ली और कोलकाता को वाराणसी से जोड़ता है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या दिया हुआ है हमें? मैच हमें दो लिस्ट दी हुई है और दोनों के राइट पेयर्स बनाने हैं। लिस्ट फर्स्ट में क्या है? तो इसमें है ई एम स्पेक्ट्रम रीजन्स है। ठीक है, यानी कि विद्युत चुंबकीय वर्ण वर्णक्रम प्रदेश। और लिस्ट सेकंड में क्या है, तो इसमें है वेवलेंथ यानी कि तरंग दैर्ध्य। तो हमें दोनों के राइट पेयर्स बनाने हैं। तो हमारा ए क्या है, ए है फोटोग्राफिक अल्ट्रावायलेट बैंड यानी कि छाया चित्र पराबैंगनी बैंड। बी है नियर आईआर बैंड यानी कि अवरक्त बैंड के पास, ठीक है। और सी है मिड आईआर बैंड बैंड यानी कि अवरक्त बैंड के मध्य। और डी है विजिबल रीजन्स यानी कि दृश्य प्रकाश क्षेत्र। और हमें इसके वेवलेंथ दिए हुए हैं, तो हमें बताना है कि किसका क्या वेवलेंथ है, ठीक है। फर्स्ट है zero point three to zero point four, second है zero point seven to three point zero, third है eight point zero two four fourteen point zero और फोर्थ है zero point four two zero point seven. तो हमें वेवलेंथ मैच करनी है। तो क्या हो गया इसका, जो ए है हमारा फोटोग्राफिक अल्ट्रावायलेट बैंड, तो इसकी क्या वेवलेंथ है, तो इसकी वेवलेंथ है zero point three to zero point four, okay. Then है नियर I I R band यानी कि अवरक्त बैंड के पास, तो इसकी वेवलेंथ कितनी है, तो इसकी वेवलेंथ है zero point seven to three point zero. Then है मिड I R band, तो इसकी कितनी है, तो इसकी है eight point zero to fourteen point zero. Then है डी विजिबल रीजन्स यानी कि इसकी कितनी है, तो इसकी है zero point four to zero point seven wavelength है इसकी, ओके। नोट कर लेना सभी। Then next question है हमारा, क्या दिया हुआ है कि विकासशील देशों में जनसंख्या पिरामिड होता है। क्या कह रहा है कि in developing countries population pyramid has a, तो जो विकासशील देश है, ठीक है, जो विकासशील देश है उनमें जनसंख्या पिरामिड कैसा होता है, तो उसमें होता है wide base and narrow top, ठीक है, विस्तृत आधार और संकुचित शीर्ष होता है, ठीक है, विस्तृत आधार और संकुचित शीर्ष। द नेक्स्ट क्वेश्चन है संकेंद्रित क्षेत्र मॉडल शहर पर आधारित है, ठीक है, तो संकेंद्रित शहर क्षेत्र में मॉडल जो है वो किस शहर पर आधारित है ये बताना है। The concentric zone model is based on city, तो इसे किस पर है, ये है शिकागो, ठीक है, शिकागो जो है, शिकागो जो शहर है वो संकेंद्रित क्षेत्र मॉडल पर आधारित है। द नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन क्या है, विश्व का सबसे गहरा समुद्र कौन सा है। क्या कह रहा है कि जो विश्व का सबसे गहरा समुद्र कौन सा है, which among the following is world's deepest sea, तो विश्व का सबसे गहरा समुद्र कौन सा है, तो वो है साउथ चाइना सी, ठीक है, जो साउथ चाइना सी है, साउथ चाइना सी यानी कि दक्षिण चीन सागर, ये विश्व का सबसे गहरा समुद्र है। और इसकी डेप्थ कितनी है, इसकी डेप्थ है पाँच हज़ार पाँच सौ उनसठ मीटर, ठीक है, नोट कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह से सर्वाधिक लाभान्वित देश है। क्या कह रहा है? Country benefiting most by North Atlantic flow is. तो जो उत्तरी अटलांटिक प्रवाह से सर्वाधिक लाभान्वित देश है तो वो कौन सा देश है? वो है नॉर्वे। जो नॉर्वे है वो उत्तरी अटलांटिक प्रवाह से सबसे ज़्यादा लाभान्वित यानी कि बेनिफिटिंग, ठीक है, कंट्री है। कौन सी है? नॉर्वे है, नोट कर लेना। ओके, then next question है। क्वेश्चन क्या है? वाणिज्यिक भूगोल के प्रणेता नेता कौन है? क्या कह रहा है? Who is the pioneer in commercial geography. तो कौन है जो वाणिज्यिक भूगोल के प्रणेता है? तो वो कौन है? प्रणेता नेता है, कौन है वो? तो ये इसका आंसर है जीजी चिशोल्म, ठीक है। जीजी चिशोल्म जो है वो वाणिज्यिक भूगोल के यानी कि कमर्शियल geography के प्रेरणा प्रेरणा नेता है। हाँ जी, then next question है, उच्च स्तर का प्रबंधकीय तथा कार्यकारिणी प्रशासनिक पद किस श्रेणी में आता है? क्या कह रहा है? High level manager managerial and executive executive administrative position fall in the category of. तो उच्च स्तर का प्रबंधकीय तथा कार्यकारिणी प्रशासनिक पद किस श्रेणी में आता है? तो किस श्रेणी में आता है ये? तो ये है क्वांटिटेटिव एक्टिविटी, यानी कि चतुर्थक गतिविधियों में ये आता है। ओके, then next question है हमारा। क्वेश्चन क्या है? Match list first with list second, ठीक है। हमें दो लिस्ट दी हुई है, फर्स्ट में दी है लोकेशन यानी कि अवस्थिति, सेकंड में दी है इंडस्ट्री। तो हमें क्या करना है? हमें बताना है कि किस लोकेशन में कौन सी इंडस्ट्री है, हमें इसका राइट पेयर्स बनाना है। तो क्वेश्चन देखो, देन बताओ क्या होगा इसका आंसर। तो लोकेशन में क्या दिया हुआ है? फर्स्ट है डेट्रियोट, डिट्रियोट, बी है योकोहामा, सी है एक्रोन और डी है ग्लासगो, ठीक है। और जो इंडस्ट्री क्या दी हुई है? फर्स्ट है आयरन एंड स्टील, सेकंड है सिंथेटिक रबर और थर्ड है शिप बिल्डिंग और फोर्थ है ऑटोमोबाइल। तो क्या होगा इसका? जो हमारा फर्स्ट है डेट्रॉइट, तो ये इसमें क्या है, कौन सी इंडस्ट्री है? तो इसमें ऑटोमोबाइल्स है। देन है बी योकोहाम योकोहामा, तो इसमें क्या है, इस इसमें है शिप बिल्डिंग, ठीक है, जहाज निर्माण। नोट कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सी है अक्रोन, तो अक्रोन में क्या है? अक्रोन में सिंथेटिक रबड़ यानी कि संश्लिष्ट रबड़। और जो हमारे डी है ग्लासगो, तो उसमें क्या है, इसमें आएगा आयरन एंड स्टील, ठीक है। नोट कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप सभी क्वेश्चंस को नोट करते चला करो।
हाँ जी, देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन क्या है, न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत में प्रकाशित हुआ है। The least transportation cost theory is published in. तो जो न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत है तो ये कब प्रकाश प्रकाशित हुआ है? तो ये 1909 में, यानी कि 1909 में ये प्रकाशित हुआ है। ठीक है, न्यूनतम परिवहन लागत सिद्धांत। ठीक है, नोट कर लेना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज की क्लास हम यही खत्म करते हैं। होप्स आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे हो। अगर आपको क्वेश्चंस पसंद आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूले। Thank you watching my video, take care everyone, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।